मुजफ्फराबाद में जो रैली या जलसा वो कर रहे हैं वो तो टोटल फ्लॉप है।
ऐसी हैसियत है इमरान खान की अपने पाकिस्तान में। मुट्ठी भर लोग भी नहीं पहुंचते। इमरान खान दुनिया भर से कश्मीर कश्मीर चिल्ला रहे हैं, कश्मीर के नाम पर ढोल पीट रहे हैं, लेकिन उनको सुनने वाला कोई नहीं। हजारों लोगों की भीड़ जुटी थी, लेकिन इसे जुटाने में पुलिस वाले भी लगे थे, सेना भी लग गई थी, कलाकार भी लगे थे और क्रिकेट के बड़े बड़े सितारे भी लगे थे। तब जाकर इमरान खान को सुनने के लिए लोग पहुंचे। उसके बाद जब रैली शुरू हुई तो मुजफ्फराबाद में इमरान के चेहरे पर भारत के नाम का डर, इंडियन आर्मी का खौफ और पीएम modi के नाम की दहशत झलक रही थी। एक महीने में तीसरी बार इमरान खान PoK पहुंचे थे, लेकिन न लोगों में उत्साह था और न ही उनको कोई सुनना चाहता था। जब रैली में उन्होंने तकरीर शुरू की तो लग ही नहीं रहा था कि किसी मुल्क का कोई प्रधानमंत्री बोल रहा हो। एक आतंकी की भाषा बोल रहे थे इमरान खान, लोगों को उकसा रहे थे, भारत के खिलाफ भड़का रहे थे। 4 दिन से सरकार की ओर से विज्ञापन छापे जा रहे थे कि टेररिस्तान के प्रधानमंत्री PoK के मुजफ्फराबाद पहुंचने वाले हैं, लोगों के बीच जुमे की नमाज पढ़ेंगे। लेकिन नमाज तो बहाना था, असल में दुनिया को दिखाना था कि मुजफ्फराबाद के लोग क्या चाहते हैं। रैली शुरू होने जा रही थी, लेकिन जब मुट्ठी भर लोग भी नहीं पहुंचे तो एबटाबाद और रावलपिंडी से लोगों को लाया गया, बस, ट्रेन और ट्रकों में भरकर। PoK के पत्रकारों ने दुनिया को बताया कि ये इमरान खान का एक फ्लॉप-शो था।